नमस्कार, आप सोच रहे होंगे कि सवेरे सवेरे फिर कौन सा उखाड़ कबाड़ करने लगे नमन जी। देखिए, उखाड़ कबाड़ हम नहीं कर रहे हैं। आपको याद होगा कि ऐसी कोई श्रृंखला हमारे इस चैनल पर नहीं चलती है। हम तो पंचनामा कूटा करने वाले हैं, लेकिन उखाड़ कबाड़ क्यों करना पड़ रहा है उसके पीछे कारण है। लगातार बिहार की राजनीति और उत्तर प्रदेश की राजनीति इस तरीके से एक मंथन में चली गई है कि ऐसे ऐसे चीज बाहर निकल रहे हैं जिसको स्वयं भगवान शिव की तरह गले में स्थान दे पाना हमें लिए संभव नहीं हो रहा, तो गला से बाहर निकल जाता है और जब निकलता है तो आप लोगों तक पहुंचता है। देखिए, दो तीन चीजें बिल्कुल स्पष्ट जान लीजिए। उत्तर प्रदेश में भाजपा और जदयू का गठबंधन होना तय था, 300% तय था। लेकिन आरसीपी सिंह को जब भेजा गया उत्तर प्रदेश में कि जाइए वहां समीकरण बनाइए और योगी जी के साथ चुनाव लड़ने की तैयारी कीजिए, इसके पीछे कारण है। ऐसा नहीं है कि नीतीश कुमार ईगो बना ली है कि उत्तर प्रदेश में हमें चुनाव लड़ना ही लड़ना है, योगी जी के सामने, भाजपा के सामने हमें अपनी ताकत दिखानी ही दिखानी है, ऐसा नहीं है। क्योंकि जदयू को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा चाहिए, इसलिए अन्य राज्यों में उसे चुनाव लड़ना महत्वपूर्ण है। यह बात भाजपा भी जानती है। लेकिन चूंकि उत्तर प्रदेश में नीतीश कुमार को एडजस्ट करने का मतलब ही था कि बिहार में जो सरकार है इसके दो दल और हैं छोटे वाले, जिनको छोटा जानवर कहा गया था कुछ दिन पहले भाजपा के एमपी द्वारा, उन दोनों को भी टिकट देना पड़ेगा। अब चूंकि योगी सरकार अपने आप पहले ही डमाडोल चल रही है और जिस तरीके से योगी जी का भद पिटा हुआ है उत्तर प्रदेश में, और जो समीकरण आप देख रहे हैं वर्तमान में, कई लोग तो कह रहे हैं कि अब अबे नहीं करेंगे योगी वापस। खैर वो तो बात की बात है। नीतीश जी को भी यही कहा जा रहा था कि तेजस्वी की सरकार बन रही है, तेजस्वी शेरवानी भी सिलवा दिए थे, शेरवानी रखने रह गया। खैर वो अपनी जगह पर है। नीतीश कुमार जी ये जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में अगर सीटें नहीं मिलेगी तो राष्ट्रीय दर्जा कभी नहीं मिलेगा। और चूंकि नया पहलवान बिठाए हैं आगे, पहलवान समझते हैं जो गाड़ी चलाने वाला को पहले पहलवान कहा जाता था, उस पहलवान का नाम है ललन, नाम है ललन सिंह। और ललन सिंह चाहते हैं कि पार्टी का वो अमूलचूल परिवर्तन लाया जाए, इतना महान बना दिया जाए जदयू को, जो कि आरसीपी सिंह और पूर्व के अध्यक्ष चाहे जॉर्ज फर्नांडिस रहे हों, उनके बाद शरद यादव रहे हों या फिर नीतीश कुमार हों, इन सब ने नहीं किया, वो करना है ललन सिंह को। तो उसके लिए तो बहुत कुछ कहना करना पड़ेगा, बहुत कुछ प्रयास करना पड़ेगा। लेकिन आरसीपी सिंह को जब जिम्मेवारी दी गई थी उत्तर प्रदेश में सीटों के समीकरण को लेकर, तो उस वक्त ये बात समझ में आ चुकी थी भाजपा को कि नीतीश को देना पड़ेगा सीट तो बाकी लोगों को भी देना पड़ेगा। तो आरसीपी सिंह को की बात और आरसीपी सिंह के राय को शंटिंग में डाल दिया गया। बाद में जब जदयू को रियलाइज हुआ कि आरसीपी सिंह से काम नहीं बन रहा है, तो उनसे छीनकर ये जिम्मेवारी केसी त्यागी को दे दी गई। अब जब जिम्मेवारी केसी त्यागी को मिली तो आरसीपी सिंह ने भी तय कर लिया कि अब तो समीकरण बनने नहीं देंगे, क्योंकि अगर समीकरण बनता है तो इसकी जिम्मेवारी और इसका क्रेडिट दोनों आरसीपी सिंह और ललन सिंह को मिलेगा।
ये अपनी जगह पर है पार्टी की राजनीति। और उस दिन जिस दिन बैठक हुई उत्तर प्रदेश में, उस दिन आरसीपी सिंह भी मौजूद थे, ललन सिंह भी मौजूद थे। एक बयान याद कीजिएगा, आरसीपी सिंह के चेहरे पर साफ दिखा जा रहा था वो सिकन कि लग रहा है कि अब समीकरण नहीं बन जाए, बन पाएगा। और दूसरी तरफ हालांकि वो आसान्वित थे, वो कहते नहीं हमारा चुनाव तो बाद में है, हम अंतिम चरण के सीटों के इंतजार में बैठे हुए हैं, हम भाजपा के साथ अभी बात कर सकते हैं। हालांकि ऐसा लग नहीं रहा, लेकिन ललन सिंह ने जो बात कही वो मजेदार थी। ललन सिंह ने सीधे तौर पर सारी बात तलवार लटका दी आरसीपी सिंह के सर पर। उन्होंने कह दिया कि आरसीपी बाबू ये बात कह रहे हैं कि हमारी बात मानी जाएगी, यानी भाजपा से कोई बात नहीं हुई है। आरसीपी सिंह कह रहे हैं कि अंतिम समय में भी हमें गठबंधन भाजपा अपने साथ करके रख लेगी। मतलब समझ में आ रहा है, कहीं ना कहीं आरसीपी सिंह पर ये तलवार लटका दी गई जदयू की तरफ से कि अगर हुआ तो ठीक, नहीं हुआ तो फिर बात होगी आपसे। ये अप, ये भी बात अपनी जगह है। इसके आगे भी बात अब बढ़ चुकी है, बहुत बात बढ़ चुकी है, क्योंकि अब जदयू को फैसला लेना है। प्रथम चरण में कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, आगे के चरणों में कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। मुख्य जब मुकेश सहनी जैसे छोटी पार्टी बिहार में जब 25 सीटों पर प्रत्याशी उतार सकते हैं और आज 6 सीटों पर फिर उन्होंने उतार दिया प्रत्याशी, तो कहीं ना कहीं जदयू को भी अपनी ताकत दिखानी पड़ेगी। आखिर कितने दिन तक बिहार में सरकार गिर जाएगी इस डर से विभिन्न मुद्दों पर, चाहे जातिगत जनगणना हो या विशेष राज्य का दर्जा हो, इन सब मुद्दों पर नीतीश कुमार बैकफुट पर रह सकते हैं। ऐसे में बिहार में एनडीए गठबंधन को बचाने वाले कम और गिराने वाले ज्यादा हो गए हैं। पहले से ही मीडिया की कमेंट्री लगातार जारी है, हम लोग भी कम नहीं है, दिन भर हम लोग भी आग लगाते रहते हैं, कभी गिर जाएगा कभी उठ बन जाएगा, चलता ही रहता है हमारा भी। लेकिन इन सब के बीच सुशील मोदी के अलावा बिहार में मौजूदा सरकार को बचाने की कवायद कोई नहीं कर रहा है। जदयू भी पीछे हटने वाली नहीं है, भाजपा भी संजय जायसवाल के नेतृत्व में स्पष्ट कर चुकी है कि वो इस बार पीछे नहीं हटेगी। भाजपा नीतीश कुमार के लिए बहुत कुछ कुर्बान कर चुकी है, इस बार कोई कुर्बानी नहीं देगी। लेकिन इस बीच खबर ये आ रही है कि ललन सिंह ने स्पष्ट कर दिया है अपने कार्यकर्ताओं को कि वो तैयार रहें बड़े फैसले के लिए। नीतीश कुमार भी लगातार चुप हो गए हैं और इन सारे जोड़ घटाव के बीच ये खबर आ रही है कि उत्तर प्रदेश में, मतलब पहले चरण में तो खबर आई कि 50 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, अंततः खबर आई कि 20 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। अभी जो एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन ये है कि अंतिम चरण में भाजपा नीतीश कुमार को अपने प्रत्याशियों को देकर अपने उनके टिकट पर अपने प्रत्याशी उतारकर दो चार दो चार पांच सीटों पर एडजस्ट करके किसी तरीके से जो सीमावर्ती इलाके हैं उत्तर प्रदेश और बिहार के, उनमें उनको टिकट दे देगी। क्योंकि इससे एक पूछिएगा कि अंतिम चरण में क्यों देगी, क्योंकि जब आप ही कह रहे हैं कि टिकट देगी नीतीश कुमार को तो फिर वीआईपी को भी देना पड़ेगा, मांझी जी को भी देना पड़ेगा। क्योंकि अब प्रथम चरण की घोषणा के जस्ट बाद भाजपा के खुद वीआईपी ने अपने प्रत्याशियों को उतार दिया है। ऐसे में वीआईपी अब दबाव नहीं बना सकती है कि जदयू को टिकट मिलेगा तो आप हमें भी टिकट दीजिए। इसलिए अब कबूतर बाहर निकल चुका है पिंजरे से, जिन निकल चुका है बोतल से बाहर। ऐसी स्थिति में अब अगर बिहार में सरकार बचाने के लिए भाजपा को एडजस्ट करना पड़े तो खबर यह है कि भाजपा एडजस्ट कर लेगी, लेकिन इसके लिए कहीं ना कहीं आरसीपी सिंह को सामने करना होगा, जिसके लिए फिलहाल लगता है ललन सिंह भी तैयार नहीं है। ऐसे में ललन सिंह ने क्या अपने कार्यकर्ताओं को निर्देश दिया है? ललन सिंह ने कार्यकर्ताओं को उत्तर प्रदेश के निर्देश दे दिया है कि वो तैयार रहे, बहुत जल्दी उत्तर प्रदेश में कई सीटों पर चुनाव लड़ने की हम तैयारी कर रहे हैं। एक पूर्व विधायक है इस पार्टी के ललन पासवान, उन्होंने भी आज मीडिया से बात करते हुए स्पष्ट कर दिया है कि उत्तर प्रदेश में अगर हमें साथ नहीं रखा जाएगा तो इसका जो असर है वो बिहार के गठबंधन पर भी पड़ेगा और उत्तर प्रदेश में सरकार बनाना कहीं ना कहीं मुश्किल हो जाएगा भाजपा के लिए। यानी उत्तर प्रदेश के समीकरण को अगर आप ध्यान से देखते हैं तो ये समझ में आ जाता है कि वहां सीटें नहीं मिल रही हैं और यहां पर कहीं ना कहीं राजद ने पूरी तरीके से ऑफर दे रखा है नीतीश कुमार को कि आप जब चाहें, आपको अगर लगता है कि अनकंफर्टेबल आप हो रहे हैं तो आप हमारे साथ आ जाइए। और कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर विधायक जो हैं ये भी इशारा कर रहे हैं कि अगर ऐसा करेगी भाजपा हमारे साथ वहां तो हम यहां पर गठबंधन करने के लिए तैयार हैं, चाहे श्याम बहादुर हो या जय कुमार सिंह हो या जदयू के वो नेता जो सामने आकर खुलकर नहीं बोल रहे हैं, पीछे पीछे बोल रहे हैं, उन सब ने कहीं ना कहीं मन बना लिया है। नीतीश कुमार भी लगातार चुप्पी साधे हुए हैं। इसको लेकर यही जोड़ घटाव चल रहा है बिहार में कि नीतीश कुमार एक एक तेजस्वी के साथ जा सकते हैं और इस फैसले से भाजपा को बड़ा झटका लग सकता है। लेकिन ये सब कुछ डिपेंड करेगा उत्तर प्रदेश में सीटें मिलेंगी या नहीं मिलेंगी अंतिम समय में जदयू को, इस पर सब कुछ डिपेंड करेगा। तो हमारी नज़र तो उस पर है ही, आपकी नज़र तो बताइए कहाँ होनी चाहिए। Bharat Live है, देखिए।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।